Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका मेरे Fund Guruji चैनल में। आज की वीडियो में हम फाइव बेस्ट स्टॉक के ऊपर बात करने वाले हैं जो कि लॉन्ग टर्म के लिए आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर रख सकते हो। तो वीडियो के साथ में अंत तक बने रहिएगा। पांचों स्टॉक बहुत ही रिसर्च के बाद मैंने चुना है और I hope कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आने वाली है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करके अपना प्यार support दिखाना इस Fund Guruji भाई को बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन के साथ में, तभी Fund Guruji की इन्वेस्टमेंट रिलेटेड वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको आपके स्मार्टफोन पे मिलती रहेगी। अगर आप stock market सीखना चाहते हैं, अभी तक म्यूचुअल फंड कर रहे थे और stock market में आना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, आपके लिए वहां पर बहुत ही बड़े बड़े ऑफर्स जो हैं वो देखने के लिए जरूर मिलेंगे। तो आ जाते हैं अपने टॉपिक के ऊपर कि फाइव बेस्ट स्टॉक जो मैंने चुने हैं वो अलग अलग सेक्टर से हैं। देखिए, बहुत सारे ऐसे सेक्टर हैं जो इस टाइम पर पिटे हुए चल रहे हैं और बहुत उनके अंदर रिकवरी के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो देखिए, कोई भी स्टॉक जो लॉन्ग टर्म के लिए आप अपने पोर्टफोलियो में रखने की सोच रहे हो, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं, इंट्राडे के लिए नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए जो आप स्टॉक अपने पोर्टफोलियो के अंदर रखने की सोच रहे हो, वो स्टॉक अपनी कैटेगरी का बढ़िया होना चाहिए, उनकी वैल्यूएशन अच्छी होनी चाहिए, जो पीई रेशियो है वो भी सही होना चाहिए, कम होना चाहिए मतलब कि, और जो यहाँ पर जो रिजल्ट्स हैं वो भी ठीक-ठाक आने के चांसेस होने चाहिए। क्योंकि अगर स्टॉक ऑलरेडी चल चुका है तो वो शॉर्ट टर्म के लिए तो अच्छे होते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से आप उनको अगर पोर्टफोलियो के अंदर होल्ड करोगे तो ज़्यादा बड़ी ग्रोथ आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। तो मैंने कोशिश ये किया है कि उन स्टॉक को चुनूं जिनके अंदर अभी ग्रोथ की पूरे पूरे चांसेस हैं, मतलब ग्रोथ अभी आने की उम्मीद है। कोई भी स्टॉक जब चल जाता है तो वहां पर प्रॉफिट बुकिंग आने का भी खतरा होता है, तो मतलब कि आप एक लेवल पे ट्रैप हो सकते हो। तो ऐसे स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए अवॉइड करिएगा। चलिए अभी आ जाते हैं मेरे लैपटॉप के ऊपर। मेरी लैपटॉप स्क्रीन अभी आपको दिखाई दे रही होगी। तो पहला स्टॉक जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा वो है रोसरी बायोटेक। रोसरी बायोटेक का जब आईपीओ आने वाला था उस टाइम पे मैंने वीडियो बनाकर स्पेशली आपको रिकमेंड किया था कि रोसरी बायोटेक के अंदर आपको 100% आईपीओ अप्लाई करना चाहिए। बहुत ही धमाकेदार लिस्टिंग जो है रोसरी बायोटेक की हुई थी। रोसरी बायोटेक की जो मार्केट कैप है वो 4146 करोड़ आपको देखने के लिए मिलेगी और जो अभी जिस प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है 798 रुपीज़ इसकी सीएमपी अभी आपको देखने के लिए मिलेगी। कंपनी के बिजनेस के बारे में अगर बात करेंगे तो रोसरी बायोटेक जो है वो लार्जेस्ट टेक्सटाइल केमिकल बनाने वाली इंडिया की कंपनी है और बिजनेस जो है वो काफ़ी बढ़िया चल रहा है। जो इनका पुराना जो ग्रोथ है वो भी काफ़ी अच्छा मुझे देखने के लिए मिला। एबिटा मुझे काफ़ी अच्छा लगा, जो इनकी बुक वैल्यू है वो भी काफ़ी अच्छी है और इनके पास जो कैश है वो भी ठीक ठाक है, ज़्यादा लोन इनके पास आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो कंपनी मुझे लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से काफ़ी अट्रैक्टिव दिख रही थी। और यहाँ पर बात करें कि कौन से टारगेट आपको रोसरी बायोटेक के अंदर देखने के लिए मिलेंगे, तो मैंने यहाँ पर रोसरी बायोटेक का चार्ट ओपन किया है अपने कुछ फेवरेट इंडिकेटर्स के साथ में और मुझे जो यहाँ पर स्टॉप लॉस जो आपको लगाना चाहिए वो 778 का लगाना चाहिए, मतलब कि सात सौ अठहत्तर रुपये के आसपास आपको स्टॉप लॉस रखना चाहिए। देखिए स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब कई लोग बोल रहे हैं सर आप लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक अगर लेते हैं तो क्या स्टॉप लॉस लगाना ज़रूरी है? ये क्वेश्चन कई लोग करते हैं, तो बिल्कुल ज़रूरी है। देखिए अगर आप एक लेवल के ऊपर जाकर के स्टॉप लॉस कटवा लेते हैं, निकल जाते हैं, तो थोड़ा सा लॉस होगा। वही शेयर आपको काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे दोबारा आप उसको परचेस करने के लिए पैसा आपके पास बचेगा तो, लेकिन अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाओगे तो आपका पैसा घटता हुआ बहुत नीचे तक जा सकता है। इसीलिए स्टॉप लॉस आपके पैसे की सेफ्टी का ध्यान रखता है, तो स्टॉप लॉस पक्का लगाना है। ओके, और बात करें अगर टारगेट की, तो टारगेट जो मुझे दिखाई दे रहे हैं जो आने वाले टाइम में आपको देखने के लिए मिलेंगे कुछ ही महीनों के अंदर, वो 840 तो पहला ही टारगेट है जो बहुत ही शॉर्ट टर्म में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर बात करें तो मुझे यहाँ पर आठ सौ साठ रुपये तक के टारगेट जो हैं वो यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं। तो यहाँ पर इस स्टॉक की न्यू न्यू लिस्टिंग हुई है, लेकिन फिर भी मुझे ये लगता है कि आठ सौ साठ रुपये ये स्टॉक जल्द ही आपको देखने के लिए मिलेगा। और 860 को ये ब्रेक करके होल्ड कर जाता है तो 900 के टारगेट आपको 100% देखने के लिए मिलेंगे। तो रोसरी बायोटेक मेरी तरफ से पहला स्टॉक रहेगा जो मैं आपको बोलूँगा कि लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से आप अपने जो है पोर्टफोलियो के अंदर रख सकते हैं। स्टॉप लॉस का आपको पक्का ध्यान रखना चाहिए। अभी बात करेंगे अगले स्टॉक की, तो जो अगला स्टॉक मैंने चुना है वो भी मेरा फेवरेट रहा है और कई बार मैंने अपने अपने टेलीग्राम ग्रुप्स के अंदर इसको रिकमेंड भी किया है। देखिए मेरा टेलीग्राम ग्रुप के अंदर मैं स्टॉक के ऊपर रिकमेंडेशन भी देता हूं कि मुझे कौन सा स्टॉक अच्छा लग रहा है, किसको मैं बाई करने की सोच रहा हूं, वो आप लोगों को भी रिकमेंडेशन देता हूं मेरे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर। तो अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आपको डीमेट अकाउंट की ज़रूरत तो पड़ेगी stock market में आने के लिए। तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़ेरोधा का डीमेट अकाउंट है, जाइए ओपन करिए और मुझे अपना क्लाइंट आईडी व्हाट्सअप करिए, मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप के अंदर लूँगा। आपके जितने भी सवाल हैं, जो भी आपकी हेल्प हो सकती है वो मैं करने की कोशिश करूँगा। तो Deepak Nitrite बहुत ही अट्रैक्टिव यहाँ पर वैल्यूएशन आपको देखने के लिए मिलेगी, बिजनेस बहुत ही अच्छा चल रहा है इसका। ये एक लीडर रही है यहाँ पर सैनिटाइज़र बनाने के लिए जो केमिकल प्रोवाइड करते हैं उनके लिए। कंपनी के बारे में मैंने काफ़ी अच्छा रिसर्च किया है और बहुत बार मैंने इससे अच्छा खासा मुनाफा भी कमाया है। तो इस टाइम पर ये जो है थोड़ा सा डाउन में आपको दिखाई दे रहा होगा। आज थोड़ी सी रैली ज़रूर आई है, लेकिन काफ़ी दिनों से जो है ये डाउन आपको दिख रहा होगा, ट्रेंड इसका डाउन ही दिख रहा होगा। लेकिन अभी यहाँ पर बाई करने के सिग्नल जो है मुझे मिल रहे हैं। तो Deepak Nitrite के अंदर मैं आपको यही बोलूँगा कि 700 के आसपास का आप स्टॉप लॉस लगा के रखिए। 700 पे के नीचे जाता है तो आपको निकल जाना है, क्योंकि 700 के नीचे जाएगा तो फिर काफ़ी नीचे के लेवल्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो थोड़ा ही लॉस होगा। बाद में दोबारा आप खरीद सकते हो नीचे के लेवल में, जहां जाकर ये सस्टेन करे वहां पर आप दोबारा खरीद सकते हो। लेकिन अगर आप पूरा लॉस करा लोगे तो फिर आपके पास पैसे ही नहीं बचेंगे। तो इसीलिए स्टॉप लॉस को इसके साथ में भी स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। और जो टारगेट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं Deepak Nitrite के अंदर वो सात रुपए तो आपको एक वीक के अंदर ही देखने के लिए मिलेंगे। और सेवन नाइन्टी नेक्स्ट टारगेट मेरा रहेगा कि सेवन नाइन्टी जो है वो बहुत जल्द आपको देखने के लिए मिलेगा। और उसके बाद 840 तक के टारगेट आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे आने वाले चार से पाँच ट्रेनिंग ट्रेडिंग सेशन के अंदर। और सेवन और 870 का भी आपको टारगेट इसके अंदर जल्द ही देखने के लिए मिलेगा, ऐसा मुझे लगता है। तो आप जो है दीपक नाइट्रेट को अपने पोर्टफोलियो के अंदर रख सकते हो, काफ़ी अट्रैक्टिव शेयर है और अच्छी वैल्यूएशन आपको देखने के लिए मिलेगी। कंपनी के पास में बैलेंस है और ज़्यादा डेट भी इसके पास में नहीं है। और पूरे कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन में इस कंपनी ने दबाकर बिजनेस किया है। कल आ, कल नहीं आज ही इसका रिजल्ट है और रिजल्ट मुझे पूरी उम्मीद है कि पॉजिटिव ही आपको देखने के लिए मिलेगा। तो इसको डिप के ऊपर आपने परचेस करना है। जी हाँ, ये आपने ज़रूर ध्यान रखना है कि इस टाइप के जो भी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से आप स्टॉक चुनते हो उनको डिप के ऊपर आप पकड़ोगे तो ज़्यादा आपको बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा। अगले स्टॉक की बात करें तो वो, वो एक बैटरी बनाने वाली कंपनी है, अमर राजा बैटरी की मैं बात कर रहा हूं। याद रखिए गवर्नमेंट जो है अभी प्लान कर रही है कि जल्द ही हम जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर यहाँ पर हम कॉन्सेप्ट लेकर आए कि इंडिया के अंदर जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल चले। डीजल पेट्रोल से काफ़ी पोल्यूशन फैल रहा है और कई कंपनियों ने अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है वो पेश भी कर दिया है। जैसे टाटा मोटर ने भी अपना नेक्सॉन का इलेक्ट्रिक वर्जन लॉन्च किया है, हुंडई की कोना ने भी लॉन्च किया है। तो आने वाले टाइम में आपको जो बैटरी बनाने वाली कंपनी है जिनके अंदर ये कैपेबिलिटी है कि वो बड़ी कार्स के लिए बैटरी बनाकर दे सकें, तो ऐसी कंपनियों का फ्यूचर मुझे काफ़ी ब्राइट दिख रहा है लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से। तो अमर राजा बैटरी भी एक अट्रैक्टिव स्टॉक मुझे नज़र आ रहा था हर साइड से, तो अमर राजा बैटरी को भी आप एक बार देख लीजिएगा। तो अमर राजा बैटरी का चार्ट आप देखोगे तो एक शार्प रिकवरी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। अप्रैल मंथ में जो कोविड नाइन्टीन आया था तो उस टाइम पर इस कंपनी के ऊपर भी बहुत ही बुरा इम्पैक्ट पड़ा था। उस टाइम से लेकर के स्टॉक जो है वो ऑलमोस्ट डबल हो चुका है, लेकिन फिर भी मुझे अभी भी यहाँ पर काफ़ी गुंजाइश जो है वो नज़र आ रही है, स्टॉक के और बढ़ने के चांसेस जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। तो चार्ट के ऊपर मुझे जो स्टॉप लॉस नज़र आ रहा है वो सात सौ पाँच रुपये के आसपास का है। तो आप सात सौ से सात सौ पाँच रुपये के बीच में एक अच्छा सा स्टॉप लॉस रख सकते हो। और मुझे जो टारगेट यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है वो 800 का पहला टारगेट है। अगर 800 को ये होल्ड कर जाता है, 800 क्रॉस करने के बाद में 800 के लेवल को ये अगर बचा ले जाता है तो 800 के बाद में इसके एक, एक रैली ट्रिगर हो जाएगी अपसाइड में और आपको बहुत ही बड़े-बड़े टारगेट इसके अंदर देखने के लिए मिल सकते हैं। तो मेरे हिसाब से 800 क्रॉस करते ही 860 और 920 का टारगेट आपको बहुत जल्द देखने के लिए मिलेगा अमर राजा बैटरी के अंदर। तो अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से कोई बैटरी सेक्टर से बढ़िया सा शेयर देख रहे हो तो अमर राजा आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। वैसे जितनी गाड़ियों की सेल होगी उतना बैटरी वाले शेयर भी भागेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। तो ऑटो सेक्टर में एक शार्प रिकवरी आपको देखने के लिए मिल रही है, तो आप ऑटो सेक्टर को साथ साथ में आप बैटरी सेक्टर के ऊपर भी आपको फोकस ज़रूर करना चाहिए। अभी बात करेंगे अगले शेयर की। जो अगला शेयर इस लिस्ट में है वो है हीरो मोटोकॉर्प। देखिए ऑटो सेक्टर को बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ऑटो सेक्टर के अंदर अभी भी बहुत सारा जो है रिकवरी बाकी है, क्योंकि यहाँ पर जो कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन हुआ था उसमें सबसे बुरी मार किसी को पड़ी है तो वो ऑटो सेक्टर को पड़ी है। यहाँ पर एफएमसीजी सेक्टर काफ़ी हद तक चले हैं, जो केमिकल्स वाले सेक्टर हैं वो भी चले हैं, फार्मा सेक्टर तो बिल्कुल रॉकेट हो चुके हैं, लेकिन अभी भी ऑटो सेक्टर के अंदर बहुत ही सारा दम बचा है जो आपको बहुत ही बड़ा बेनिफिट जो है वो दे सकते हैं। तो एक सही लेवल पे अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप निवेश करते हो तो ऑटो सेक्टर के कुछ बढ़िया शेयर हैं जो आपको बहुत ही अच्छा मुनाफा जो है वो दिलवा सकते हैं। तो मेरे हिसाब से हीरो मोटोकॉर्प एक उनमें से एक बढ़िया जो है दावेदार है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से आप इसको चुन सकते हो। तो हीरो मोटोकॉर्प को कौन नहीं जानता है, इसके अंदर एक शार्प रिकवरी के पूरे पूरे चांसेस मुझे नजर आ रहे हैं। और आप भी अपने घर के आसपास नज़र डालोगे तो आपको पता चलेगा कि हीरो की स्प्लेंडर और हीरो की स्कूटी तो आपको हर दूसरे घर में ज़रूर दिख जाएगी। तो इससे ही आपको पता चलना चाहिए कि इसकी ये जो बाइक्स हैं वो कितनी ज़्यादा सेल होती हैं। तो इससे भी बिजनेस का आइडिया लगता है कि कंपनी की जो फ्यूचर है वो इंडिया के अंदर ब्राइट है और आने वाले टाइम में जो कंपनी का ग्रोथ है वो पॉजिटिव ही रहने वाला है। कंपनी इस टाइम पर जो है लॉकडाउन की वजह से काफ़ी जो है शेयर पिटा हुआ है, तो इस टाइम पर निवेश करने का एक सही टाइम है, क्योंकि शेयर जब 10-15% रिकवर हो जाता है उस टाइम पर खरीदना समझदारी नहीं है। तो अभी ये काफ़ी निचले लेवल पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, तो इसको डिप के ऊपर आपने खरीदते जाना है। मुझे इसकी फंडामेंटल्स काफ़ी बढ़िया लगते हैं, मैंने इसके ऊपर रिसर्च किया है, मुझे स्टॉक जो है वो ठीक ठाक लग रहा है हर साइड से। और बात करें कि कौन से स्टॉप लॉस और कौन से लेवल्स आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे, तो हीरो मोटोकॉर्प के चार्ट को अच्छी तरीके से रिसर्च करने के बाद में मुझे जो स्टॉप लॉस यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो आप यहाँ पर अट्ठाईस सौ पचास रुपये के आसपास का एक स्टॉप लॉस रख सकते हो। और मुझे जो टारगेट यहाँ पर नज़र आ रहा है, पहला टारगेट वो यहाँ पे तीन हज़ार अस्सी का मुझे टारगेट यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है, जो कि जल्द ही आपको देखने के लिए मिलना चाहिए। और अगले टारगेट की बात करें जो कि थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन ये टारगेट भी आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, वो है इकतीस सौ बीस रुपये। और जो आखिरी टारगेट है मेरा वो है बत्तीस सौ का, मतलब बत्तीस सौ का टारगेट भी इसके अंदर बहुत जल्द आपको देखने के लिए मिल सकता है। जैसे ही वैक्सीन आएगी ना, इंडिया पूरी तरीके से ओपन होगा। हर वो इंसान जो अभी डर रहा है किसी भी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के अंदर जाने के लिए, मॉल के अंदर जाने के लिए, ज़्यादा ट्रैवल करने के लिए, वो सारे लोग बाहर निकलेंगे। और वो बाहर निकलेंगे तो इतना मैं आपको बता दूं कि ऑटो सेक्टर में इस शेयर को चुनने का एक रीज़न ये भी है कि हर कोई अभी चाहेगा कि मैं किसी ऑटो के अंदर ट्रैवल ना करूं, मैं किसी बस के अंदर ट्रैवल ना करूं, बेशक मैं जो पचास से साठ हज़ार की एक बाइक ले लूं। तो आज की डेट में सबसे बढ़िया माइलेज और बढ़िया सर्विस और एक अच्छी बाइक अगर बजट सेगमेंट में आप देखोगे ना, तो वो हीरो से ही होगी, हीरो की स्प्लेंडर जो सबसे ज़्यादा सेल होती है और वैल्यू फॉर मनी बाइक है, माइलेज बहुत अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक होती है और हीरो वाले सर्विस भी अच्छी दे देते हैं। और सेकंड नंबर पे आप जाओगे तो बजाज की भी प्लेटिना वगैरह वो उसके भी माइलेज अच्छे हैं। तो इस टाइप के रीजंस की वजह से और फंडामेंटल स्ट्रांग होने की वजह से अच्छी जगह पर ये शेयर मिल रहा है, इसकी वजह से मैंने इसको लिस्ट के अंदर चुना है। तो ये भी आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से। जो टारगेट मैंने आपको दिए हैं जल्द ही आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। अभी बात करेंगे अपने अगले शेयर की। जो अगला शेयर मैंने आपके लिए चुना है वो आता है यहाँ पर टायर कंपनी से। तो यहाँ पर मैंने चुना है अपोलो टायर। जब आप बैटरी की बात कर लिए, यहाँ पर ऑटो सेक्टर की बात कर लिए, तो यहाँ पर टायर की बात करना भी तो बनती है, क्योंकि अगर यहाँ पर फोर व्हीलर टू व्हीलर्स बिकेंगी तो बैटरी भी साथ साथ में बैटरी वालों की भी सेल होगी, टायर वालों की भी सेल होगी, गाड़ी वाले की तो सेल होगी होगी। से मुझे अपोलो टायर्स काफ़ी अट्रैक्टिव दिखाई दे रहा है, इसको आप ले सकते हो। शार्प रिकवरी देखने के लिए यहाँ पर ज़रूर मिल रहा है, लेकिन इसमें अभी भी दमखम है कि आपको ये अच्छा रिटर्न लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से दे सकता है। तो यहाँ पे जो अपोलो टायर्स के अंदर जो स्टॉप लॉस रखने की मेरी ओपिनियन होगी कि अगर मैं होता तो मैं किस तरह का स्टॉप लॉस यहाँ पे रखता, तो अपोलो टायर्स के अंदर 108 का मैं स्टॉप लॉस रखता कि 108 से नीचे ये जाता है तो मैं निकल जाऊंगा। ये ट्रेडर्स के लिए नहीं है, ये इन्वेस्टर्स के लिए है। तो इन्वेस्टर्स के लिए जो स्टॉप लॉस होता है काफ़ी नीचे का मैं देता हूँ, थोड़ा सा बड़ा स्टॉप लॉस देता हूँ ताकि जो है इतनी आसानी से ट्रिगर ना हो, थोड़े बहुत डिप्स आए तो वो खरीदने की अपॉर्चुनिटी हो, ना कि थोड़ा सा डिप लगा नहीं मार्केट में। अगर ऑटो सेक्टर डाउन है, टायर सेक्टर डाउन है, तो थोड़ा सा ही नीचे आते ही स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो वो इंट्राडे के लिए होता है। लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉप लॉस थोड़ा सा मैं नीचे ही आपको दूंगा ताकि डिप के ऊपर आपको खरीदने की अपॉर्चुनिटी मिले, ना कि आपको स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाए। तो यहाँ पर जो स्टॉप लॉस आपने रखना है वो 108 का रखना है और जो टारगेट मुझे दिखाई दे रहे हैं अपोलो टायर के चार्ट के ऊपर, वो मेरे हिसाब से यहाँ पर आपको 175 का पहला टारगेट, 200 का दूसरा टारगेट और 230 का भी टारगेट इसके अंदर देखने के पूरे पूरे चांसेस मुझे नजर आ रहे हैं। तो ये थे वो फाइव बेस्ट स्टॉक जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को अपने पोर्टफोलियो में रखने के बारे में एक बार जरूर सोचना चाहिए। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करके अपना प्यार सपोर्ट दिखा दीजिएगा। 500 के लाइक का एम कर रहा हूं। कौन से शेयर के ऊपर आप मेरी ओपिनियन जानना चाहते हो उसके लिए आप मुझे नीचे कमेंट्स करके मुझे बताइएगा। आपके कमेंट्स से ही मैं अगले वीडियो की तैयारी करूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन के साथ में। आज के लिए कुछ इतना ही था। Thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।